मित्रों नमः संस्कृताय। मैं हूं Sanskritganga Daraganj Prayagraj से सर्वज्ञ भूषण। और एक प्रश्न आया था आपकी UGC_NET/JRF की परीक्षा में कि किरातार्जुनीय महाकाव्यस्य कथावस्तु कुतः गृहीतम। फिर से सुन लीजिएगा, इसका हिंदी ये होगा कि किरातार्जुनीय महाकाव्य की कथावस्तु यानी कथानक कहाँ से लिया गया है। इसमें चार विकल्प थे कि महाभारत के आदि पर्वतः, महाभारतस्य भीष्म पर्वतः, महाभारतस्य वन पर्वतः अथवा वाल्मीकि रामायणात्। मैं ये प्रश्न आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इसी प्रकार से यह प्रश्न आपको ये बताएगा कि कितने सारे सवाल आपसे ऐसे पूछे जा सकते हैं। देखिए, रघुवंश महाकाव्य से कथावस्तु कुतः गृहीतम अथवा शिशुपाल महा, शिशुपालवध महाकाव्य से कथावस्तु कुतः गृहीतम, नैषधी चरितस्य कथावस्तु कुतः गृहीतम, अथवा वाल, पूछ लेगा कि जितने भी महाकाव्य हैं अथवा कोई नाट्य ग्रंथ है, उत्तर रामचरित पूछ ले, अभिज्ञान शाकुंतल की कथा कहाँ से ली गई। ऐसा आप देखेंगे कि जितने भी आप परीक्षाएं दे रहे हो, चाहे यूजीसी हो, चाहे टीजीटी हो, पीजीटी हो, या एक प्रश्न इस कथावस्तु से यानी उपजीव्य काव्यों से पूछा ही जाता है। मैं प्रश्न लेकर के इसलिए आया हूँ कि इससे आपका एक प्रश्न लगभग लगभग तय हो जाता है। इसलिए तैयारी का एक तरीका ये होता है कि हम पुराने पेपर देखें और उनमें ये देखें कि क्या पूछा गया है, इसके आधार पर क्या-क्या पूछ सकता है। तो ये प्रश्न बताने का मतलब सिर्फ इतना है कि भले ही आपको प्रश्न में दिख रहा है कि किरातार्जुनीय महाकाव्य से कथावस्तु कुतः गृहीतम, ये आपको उन सबकी एक लिस्ट बना लेनी है कि महाभारत के वन पर्व से किरातार्जुनीय लिया गया है, इसका सीधा सा उत्तर है, आप सब जानते हैं। लेकिन हमें एक ऐसी लिस्ट बनानी है कि वहीं किरातार्जुनीय महाकाव्य यदि महाभारत के वन पर्व से है तो महाभारत के भीष्म पर्व से गीता है, वहाँ पर लिख लें हम। महाभारत के वन पर्व से नैषधी चरितम भी है, ये भी हम लिख लें। महाभारत के आदि पर्व से अभिज्ञान शाकुंतलम है, ये भी वहीं लिख लें। और महाभारत के वन पर्व से नैषधी चरित के साथ साथ जब आप सभा पर्व में जाएंगे तो शिशुपाल वध सभा पर्व से है। तो महाभारत के वन पर्व से क्या क्या है, सभा पर्व से क्या लिया गया है, भीष्म पर्व से क्या लिया गया है, आदि पर्व से क्या लिया गया है। महाभारत जिन जिन ग्रंथों का उपजीव्य है, हमको उन सभी ग्रंथों की एक सूची अपने पास रखनी चाहिए, इसका एक नोट्स बनाना चाहिए, इससे बड़ा आसान हो जाएगा। हो सकता है अगली बार आपसे ये परीक्षा में पूछे कि शिशुपालवध महाकाव्यस्य कथावस्तु कुतः गृहीतम, या शिशुपालवध महाकाव्य कहाँ से लिया गया है, तो महाभारत से लिया गया है। अथवा और अंदर जाए पर्व पूछ ले तो आपको महाभारत के सभा पर्व से लिया गया है। कुछ चीज़ें रटने की नहीं होती, कुछ चीज़ें होती हैं कि हम प्रश्न को देख करके कैसे अपना नोट्स बनाते हैं, इसीलिए नोट्स का बड़ा महत्व होता है। जब आप कोई प्रश्न देखें तो उससे ये देखें कि यह प्रश्न हमें कितने सारे सवालों को हल करा देगा। और ठीक है, माना कि इस बार यह सवाल पूछा गया है, पिछले पेपर आप उठाएंगे तो एक प्रश्न, एक पेपर में यह सवाल मिला था कि शिशुपालवध महाकाव्य की कथा वस्तु कहाँ से ली गई है। इसका मतलब हमें इस प्रश्न से उन सारी, उन सारे महत्वपूर्ण महाकाव्यों का, महत्वपूर्ण नाटकों का उपजीव्य ग्रंथों के साथ अध्ययन कर लेना चाहिए। और यदि आप अध्ययन ऐसे कर लें कि महाभारत के वन पर्व से क्या क्या है तो सबको साथ में लिख लीजिए। महाभारत के आदि पर्व से क्या है, महाभारत के सभा पर्व से क्या है, और कहीं भी आपको ये बड़ी सहजता से उपलब्ध हो जाते हैं। आप कोई भी संस्कृत साहित्य का इतिहास उठाएँगे और उनमें सबका केवल उपजीव्य ग्रंथ हो, खासकर Sanskritganga का साहित्य में यदि आपने पढ़ा हो तो उसकी पूरी सूची बनी है। मैं ये आपको इसलिए कह रहा हूँ, ऐसे ही जब भी आप प्रश्नों से, जैसे कम समय बचा हो तो प्रश्नों से तैयारी करना सीखें, यानी एक एक प्रश्न तैयार करें। ये एक उदाहरण मात्र है। जैसे मान लीजिए अगली बार आपसे सवाल पूछ ले कि अभिज्ञान शाकुंतले कति अंकाः सन्ति। अब बड़ा सामान्य सा सवाल है कि अभिज्ञान शाकुंतल में कितने अंक हैं। अब हमें उत्तररामचरितम में कितने अंक हैं, वेणी संहार में कितने अंक हैं, स्वप्नवासवदत्तम में कितने अंक हैं, रत्नावली में कितने अंक हैं, सब ग्रंथों को लिख लें और सबके अंक, अंक लिख लें। ये बड़ा आसान सा तरीका है और परीक्षा आपके लिए बड़ी आसान हो जाएगी, बड़ी सरल हो जाएगी। अथवा ऐसे कर लें कि भाई अभिज्ञान शाकुंतल में सात अंक हैं, उत्तररामचरितम में भी सात अंक हैं, तो सात अंकों वाले जितने नाटक हैं उनको हम साथ में पढ़ लें, छः अंकों वाले जितने नाटक हैं उनको साथ में रख लें, चार अंकों वाली जो नाटिका ग्रंथ हैं उनको साथ में रख लें। मित्रों, मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ ये बताने आया था, कुछ पढ़ाना उद्देश्य नहीं था, ये बताना उद्देश्य था कि जैसे बहुत सारे लोग फ़ोन करते हैं, पूछते हैं कि सर कैसे तैयारी करें, कैसे पढ़ें, तो कभी-कभी पुराने पेपर्स उठा लीजिए और पुना-, पुराने पेपर्स के आधार पर देखिए कि सवाल क्या पूछा गया है और उस सवाल के आधार पर संभावित सवाल क्या-क्या पूछा जा सकता है, उन सभी संभावित सवालों का नोट्स आप बना करके रख लें। जैसे एक उदाहरण है कि किरातार्जुनीय महाकाव्य कहाँ से लिया गया है, तो इसका सीधा सा उत्तर है कि महाभारत के वन पर्व से लिया गया है। पर इसी के साथ साथ आप शिशुपाल वध महाभारत के सभा पर्व से है, नैषधि भी महाभारत के वन पर्व से है, किरात भी महाभारत के वन पर्व से है और रघुवंश वाल्मीकि रामायण से है। इसी तरह अभिज्ञान शाकुंतल महाभारत के आदि पर्व से है, वेणी संहार महाभारत के सभा पर्व से है, मृच्छकटिकम वो जो भास्कृत चारुदत्त नाटक है वहाँ से है, कादम्बरी गुणाढ्य की बृहत कथा का सुमनस वृत्तांत है, बुद्ध चरितम बौद्ध ग्रंथ का इतिहास प्रसिद्ध जो ललित विस्तर नामक ग्रंथ है वहाँ से। तो आपको स्वप्नवासवदत्तम है या उत्तर रामचरितम वाल्मीकि रामायण के उत्तरकांड से है, जितने प्रसिद्ध ग्रंथ हैं, नाटक हो, महाकाव्य हो, उन सबको लिख करके सबका उपजीव्य ग्रंथ हमें लिख लेना चाहिए, पढ़ लेना चाहिए, इसका एक नोट्स बना लेना चाहिए, ताकि अगली बार जब शिशुपाल का कहाँ से लिया गया है, शिशुपाल की कथा कहाँ से ली गई है, या नैषधि चरित की कथा कहाँ से ली गई है, या शाकुंतल का, उत्तर रामचरित का, वेणी संहार, किसी भी ग्रंथ का पूछे तो हम उसको हल कर लें। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा और अब आप नोट्स बनाना प्रारंभ कर देंगे। और एक बड़ी सूचना के साथ कि बहुत सारे लोग फ़ोन करते हैं लगातार कार्यालय में और ये पूछा जाता है कि सर कब से ऑफलाइन क्लास लेंगे, तो मैं आपको बता दूँ कि अभी यूजीसी की व्याख्यात्मक हल का कार्य अ, अ, जल्दी में है और उसमें मेरी ज़रूरत है और मैं उसमें समय दे रहा हूँ अपनी पूरी लेखन टीम के साथ।
और दूसरा बड़ा काम है वैदिक वांग्मय सार। परीक्षा की दृष्टि से जैसे आपने भारतीय दर्शन सार पढ़ा है, वैसे वैदिक वांग्मय पर वो मैटर टाइप हो गया है और छपने गया है, मेरे ख्याल से आपको 15 से 20 मई के बीच अवश्य मिल जाएगा। और मेरी पूरी कोशिश है कि हम मई के महीने तक, लास्ट महीने तक आपको यूजीसी का एक व्याख्यात्मक हल छोटा सा चार पाँच सालों का दे दें। तो पूरी उम्मीद है कि 25 मई के बाद या जून के फ़र्स्ट वीक में हम आपके सामने आएँगे और ऑफलाइन कक्षा से भी हम आपकी सेवाएँ करेंगे और संस्कृत पढ़ाने का पूरा प्रयास करेंगे कि टीजीटी, पीजीटी या यूजीसी की कक्षाएँ हम चला पाएँ। और तब तक में आप भी गेहूँ की कटाई मड़ाई से खाली हो चुके होंगे और सपा, बसपा और भाजपा के जंजाल से निकल चुके होंगे और सरकार भी नई बना चुके होंगे। तो थोड़ा तेईस मई तक आप भी सरकार बनाइए और अपने खेती पाती के काम को निपटा लीजिए और हम अपने अध्ययन अध्यापन के कार्य को निपटा लें। तो हम ये आपसे वादा करते हैं कि निश्चित रूप से हम जून के फ़र्स्ट वीक में या मई के आखिरी सप्ताह में जब भी ऑफलाइन कक्षाएँ शुरू होंगी तो हम आपसे को यूट्यूब के माध्यम से बताएँगे। और इस सूचना के साथ कि आपको जो लोग यूजीसी नेट जेआरएफ की परीक्षा दे रहे हैं, वो बड़े बिंदास तरीके से मौज में, मस्ती में, आनंद से पढ़ते रहें। पूरी उम्मीद है कि जब आपके सामने आसपास कोई परीक्षा नहीं है तो आप इसमें यदि थोड़ी सी मेहनत करते हैं तो पूरी संभावना है कि आप सफल होंगे। बस आज इतना ही। नमः संस्कृताय। शुभ संध्या, शुभ रात्रि।